Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की जो मेरी रेसिपी है बहुत ही healthy रेसिपी है। आज हम बनाने जा रहे हैं broccoli cutlet which is very healthy for our health and so easy to cook. So let's get started. इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया वन broccoli. इसको अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद हमने ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो इसे चॉपर के हेल्प से भी ग्रेट कर सकते हैं या ग्राइंडर में डाल के इसे आप ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये ग्रेट हो चुका है हमारा। इसमें मैंने ऐड किया वन अनियन। यहाँ पे मैंने बॉयल्ड जो थी वेजीज लिए, इसमें carrot, peas, beans and sweet corn लिए थे जो कि बॉयल थे। आप कोई भी सब इसमें और भी वेजीज जो चाहे आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। साथ ही इसमें मैंने ऐड किए थोड़े से यहाँ पे मोज़रेला चीज़। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे मसाले। इसमें मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने black pepper powder, red chilli flakes, salt taste के अकॉर्डिंग, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे कसूरी मेथी एंड थोड़ा सा यहाँ पे हमने धनिया पाउडर ऐड किया है। सभी मसालों को अच्छे से ऐड कर देंगे। बाइंडिंग के लिए मैंने यहाँ पे लिया है टू टेबल स्पून ओट्स का पाउडर। तो आपके पास ओट्स पाउडर नहीं है, don't worry, आप इसकी जगह ग्राम फ्लावर या फिर मैदा या फिर गेहूं का आटा भी ऐड कर सकते हैं। जस्ट हमें बाइंडिंग के लिए चाहिए। तो मैंने बिना पानी ऐड किए इस तरीके से इसका डो बना लिया। बहुत ही आसानी से ये बाइंड हो जाता है अगर आप इसमें फ्लावर ऐड करें तो। मैंने यहाँ पे ओट्स फ्लावर जो था वो इसमें ऐड किया था। अब इसके बाद बिना हाथों पे कुछ लगाए सिर्फ गीले हाथों से इसकी टिक्की बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो ये देखिए, एक एक करके हम अपनी सारी जो टिक्की है इस तरीके से बना लेंगे। मैंने हाथों पे कोई ऑयल वगैरह नहीं ऐड किया। अगर आपसे टिक्की ना बने तो आप थोड़ा सा ऑयल ऐड ऑन कर सकते हैं अपने हाथों के ऊपर। तो ये हमारी जो cutlet थी बनके तैयार है। अब इसको हम करेंगे शैलो फ्राई। तो आप चाहे तो इसे एयर फ्रायर में बना सकते हैं विदाउट ऑयल, बिल्कुल वो भी एक ऑप्शन है। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे three to four tablespoon यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है। गैस का फ्लेम इसमें मीडियम रखा है। टू मिनट्स के अंदर ये बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएंगी। इसको टू मिनट्स के लिए हम कुक करेंगे स्लो एंड मीडियम गैस पे। ये देखिए, दो मिनट्स के बाद मैंने इसे पलट कर देखिए, देखिए बहुत ही ज़्यादा इसका क्रंची और ये देख सकते हैं कलर से ही पता चल रहा है बहुत अच्छी तरीके से कुक हो चुकी है। तो ये दो मिनट्स इसको हम अनदर टू मिनट्स के लिए रखेंगे। गैस का फ्लेम हमें स्लो एंड मीडियम ही रखना है। एयर फ्रायर में आप इसे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर बन जाता है। हंड्रेड एटी डिग्री पर उसको फिफ्टीन मिनट के लिए रखेंगे तो तो बिल्कुल ऑप्शनल। आप इसे shallow fry, deep fry, air fryer जो भी करना चाहे, अवन में भी बना सकते हैं टेन मिनट्स के लिए हंड्रेड एटी डिग्री पर रखकर। तो बिल्कुल ऑप्शनल है। तो मैंने यहाँ पे शैलो फ्राई किया है, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल लगा है, सिर्फ three to four tablespoon यहाँ पे ऑयल के लगे। देखिए दो मिनट के बाद ये बहुत ही अच्छे तरीके से इसका कलर आया है, इसे हमने निकाल लिया है। It's now ready to serve. तो आप अपनी फेवरेट सॉस के साथ इसे इंजॉय कर सकती है। बहुत ही tasty, healthy and delicious recipe है। सो फ्रेंड्स, होप आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई तो please do like, comment, share
And don't forget to subscribe my channel. And guys, bye, take care, enjoy.